Hey everyone, welcome back to my channel. Hope you all are doing good. Today's video is about 3-step facial which you can do easily at home. इस 3 step facial के बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट हैं। इस facial को कैसे करना है, let's start the video. हमारा पहला step है cleansing. तो हमें यहाँ पे चाहिए लेमन। मैंने हाफ लेमन लिया है। अब हम इसके अंदर curd यानी कि dahi डाल देंगे। मैं यहाँ पे 2 टेबलस्पून dahi लूँगी। आप लोग इस क्लिनजर को ज़्यादा भी बना सकते हैं अपने हैंड्स एंड फीट्स के लिए। तो मैं यहाँ पे 2 टेबलस्पून dahi ले रही हूँ। अब मैं इसको अच्छे से वेल मिक्स कर लूँगी ताकि इसके अंदर कोई भी लम्स ना रहे। तो ये हमारा क्लिनजर यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो चुका है। क्लिनजर को अप्लाई करने से पहले आपने अपने फेस को अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। मैंने यहाँ पे अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लिया है ताकि कोई भी अगर मेकअप है या फिर कोई डर्ट वगैरह है फेस पे तो वो सब रिमूव हो जाए। As you know, curd contain lactic acid and it also hold good natural cleanser that remove all the dead skin from your face. It also open your pores to get deep cleanse. As you know, lemon contain bleaching power, so it remove all the dark spots from your face and make your skin look bright and glow. After applying this cleanser nicely all over your face, massage very gently with soft hand so that it absorb in your skin. आपने बहुत ही सॉफ्टली, बहुत ही प्यार से इसकी मसाज करनी है। 3 टू 4 मिनट आपने इसकी अच्छे से मसाज करनी है ताकि ये बिल्कुल अच्छे से आपकी स्किन के अंदर ऑब्जर्व हो जाए। आपने बिल्कुल भी ज़ोर से इससे मसाज नहीं करनी, इससे आपकी स्किन पे रेडनेस भी हो सकती है। तो आपने बिल्कुल जेंटली मसाज करना है इससे। अब जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये मेरी स्किन में अच्छे से ऑब्जर्व हो चुका है। अब मैं एक हैंकी की हेल्प से इसको रिमूव कर लूँगी। आप इसे वॉश भी कर सकते हैं। मैं, मैंने यहाँ पे अच्छे से अपने फेस से इसको क्लीन कर लिया है। तो आप भी इसी तरह से अपने फेस से अच्छे से इसको क्लीन कर लें। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा फेस कितना अच्छा लग रहा है, बिल्कुल ब्राइट, सिर्फ cleansing करने से। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट step की तरफ, जो कि है scrubbing. उसके लिए मैं यहाँ पे एलोवेरा ले रही हूँ। अगर आपके पास एलोवेरा नहीं है तो आप बनाना पील भी ले सकते हैं। एलोवेरा लेने के बाद मैंने इसके ऊपर नाइफ से अच्छी तरह से कट लगा लिए हैं ताकि जितना भी इसका एक्सट्रैक्ट है वो निकल आए और ये हमारा scrub करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। अच्छी तरह से कट लगाने के बाद मैं इस पर ऐड करूँगी honey. जैसे कि आप जानते हैं कि honey हमारी स्किन के लिए कितना ज़्यादा अच्छा है। एलोवेरा और honey बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं हमारी स्किन के लिए। Now I am adding coffee powder on it.
So here our scrub is ready. ये scrub बहुत ही पावरफुल scrub है जो कि आपके कलर को instant glow और bright बनाएगा। आप लोग ज़रूर इसको ट्राई करें। आप खाली इसे भी ट्राई करेंगे तो इसके भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। आपने बिल्कुल ही सॉफ्ट हैंड से जेंटली इसे scrub करना है in a circular motion as you can see in my video how I am applying a scrub. As you know, coffee contain antioxidant and caffeine. Coffee has such a great properties that slow down our aging process. It removes suntan, pigmentation and dark spot from our face and make our skin look bright and young. अगर आप लोग भी अपनी स्किन को instant glowing and bright चाहते हैं तो एक दफ़ा कॉफ़ी scrub को ज़रूर अप्लाई करें। scrubbing भी आपने थ्री टू फोर मिनट तक अच्छी तरह से करनी है। ये मेरे फेस पे अच्छे से ऑब्जर्व हो चुकी है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और अब मैं इसको वॉश कर लूँगी luckwarm water से। मैं यहाँ पे हैंकी की हेल्प से इसको रिमूव कर रही हूँ। हैंकी को मैंने अच्छे से luckwarm water में डिप करके अब मैं इसको अपने फेस से रिमूव कर रही हूँ। आपने भी या तो luckwarm water से वॉश कर लेना है या फिर हैंकी की हेल्प से रिमूव कर लेना है। मैंने scrub को अपने फेस से अच्छे से रिमूव कर लिया है। एज़ you can see कि अब मेरा फेस कितना ज़्यादा bright लग रहा है और ग्लो कर रहा है। तो अगर आप भी ऐसा ग्लो चाहते हैं तो आप लोग भी ज़रूर इस scrub को यूज़ करें। इसके बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट हैं। आपको एक ही दफ़ा ट्राई करने से पता चल जाएगा। तो अब मेरा फेस आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा लग रहा है। तो अब हम चलते हैं लास्ट step की तरफ, जो कि है face pack. तो face pack बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है योगर्ट। अब मैं इसमें डाल रही हूँ besan. मैं यहाँ पे टू टेबल स्पून besan ले रही हूँ। आपने इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसके अंदर कोई भी लम्स ना रहे, बिल्कुल ही सॉफ्ट रहे, ना ज़्यादा रनी हो ना ज़्यादा थिक हो। ये पेस्ट आपने इस तरह से बना लेना है और इसको फिर अपने फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लेना है। जैसे आप लोग देख सकते हैं कि मैं अपने फेस पे किस तरह से अप्लाई कर रही हूँ। आपने बिल्कुल अपने फेस पे अच्छी तरह से इसको अप्लाई कर लेना है। besan के अंदर बहुत ही अमेजिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है जो कि हमें पिंपल्स से फाइट करने में हेल्प करता है, हमारी स्किन को टाइट करता है, ऑयल को रिड्यूस करता है, टैंस को रिमूव करता है और हमें बहुत ही bright और fair कलर देता है। ये face pack apply करने के बाद आपने इसको थ्री टू फोर मिनट के लिए अच्छी तरह से मसाज करना है ताकि इसकी जितनी भी गुड प्रॉपर्टीज़ हैं वो हमारी स्किन के अंदर आ जाएं। और उसके बाद आपने इसको ड्राई होने के लिए छोड़ देना है। टेन टू फिफ्टीन मिनट में ये आपका face pack अच्छे से ड्राई हो जाएगा। तो अब मैंने अच्छे से इसकी मसाज कर ली है। अब मैं इसको ड्राई होने के लिए छोड़ देती हूँ। तो अब ये ड्राई हो जाएगा तो इसको हम फिर वॉश कर लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मेरा face pack ड्राई हो गया। अब मैं इसको वॉश कर लूँगी।
तो guys now you can see my face that how my face is looking so bright, fair and glowing. तो इस 3 step facial के बहुत ही अमेजिंग रिज़ल्ट हैं, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें। और गाइस आप लोग इस face pack को ज़रूर अप्लाई करें। अगर आप लोग बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट चाहते हैं तो आप लोग इसको हफ्ते में 2 दफ़ा अप्लाई करें अपने फेस पे और इससे आपको instant glow आएगा, आपके फेस की आपके फेस की सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till that bye bye, take care, stay tune to my channel.